Friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी हम लोग जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है Angel Broking लिमिटेड का। और Angel Broking में आपको पता है कि इसके हाई से अच्छा खासा गिरावट इसमें देखने को मिली है और आफ्टर RESULT भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो बात करें कि इस गिरावट में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो देखिए इसके लिए हम लोग दो पैरामीटर को डिफाइन करेंगे। उसके पहले उस चीज़ को डिस्कस करने के पहले मैं चाहूँगा जो लोग इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेशन तो आपको टाइम पे मिल जाए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों, यदि गिरावट आती है और आप में पैनिक है तो आपको क्या करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आप किस तरह के इन्वेस्टर हैं। क्या आप शॉर्ट टर्म को लेकर सोच रहे हैं, क्या आप वेरी शॉर्ट टर्म मतलब आप चार पाँच दिन के लिए ही आपने होल्डिंग ले रखी है तो वो चीज़ अलग हो जाता है। आपने एक दो महीने के लिए ट्रेडिंग कर रहे हैं तो तीन महीने के शॉर्ट टर्म के लिए रख रहे हैं, छः महीने के लिए रख रहे हैं, वो एक अलग चीज़ें चीज़ें हो जाती हैं। और लॉन्ग टर्म होता है तो वो अलग एक चीज़ है। तो तीनों के लिए क्या है, आपको कितना वरी होना चाहिए। देखिए यदि आपने दो से तीन दिन का पोजीशन बनाया है तो आपको एक स्ट्रिक्ट जो है स्टॉप लॉस फॉलो करना पड़ता है, ये आपके मान के चलिए। देखिए लॉस उठाना नहीं सीखेंगे आप, स्ट्रिक्टली जो है फॉलो नहीं करेंगे तो आप जो है वहाँ पे घाटा खा सकते हैं। और फिर आपका क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि आप फिर इन्वेस्टर बन जाते हैं। तो ट्रेडर कभी इन्वेस्टर नहीं बन सकता और इन्वेस्टर कभी ट्रेडर नहीं बन सकता, ये आप मान के चलिए। तो या तो आप इन्वेस्टर है या तो ट्रेडर है, तो आप तीन टर्म में आप डिसाइड करेंगे। शॉर्ट आप जो है दो चार पाँच दिन के लिए होल्डिंग रख रहे हैं, पंद्रह दिन के लिए रख रहे हैं, या छः महीने का सोच के चल रहे हैं, या एक साल का सोच के चल रहे हैं, या दस साल का सोच के चल रहे हैं। तो ये सारे चीज़ें सिचुएशन अलग अलग होती हैं दोस्तों। उसी चीज़ पे हम लोग जैसे चार्ट पे आ जाते हैं, चार्ट का एग्जांपल लेते हैं और यहाँ से बात करते हैं कि शॉर्ट टर्म को क्या करना चाहिए तो लॉन्ग टर्म को क्या करना चाहिए था। देखिए दोस्तों, हमने जो है लगभग सोलह अक्टूबर को ये हमने डिसाइड किया था जब इसने हाई लगाया था। तो देखिए इसका रीजन क्या था, यहाँ पे जो हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि इसने जो हाई लगाया तो यहाँ पे क्या डिस्कशन किया। देखिए जिसने भी यहाँ पे यदि शॉर्ट टर्म, यहाँ पे क्या होगा, आप शॉर्ट टर्म के लिए घुस रहे हैं, ठीक है, आप शॉर्ट टर्म के लिए कुछ होगा कि यहाँ से चूंकि इसने हाई तोड़ दिया है तो यहाँ से अच्छा खासा पैसा बन सकता है। चलिए, तो वहाँ पे आपको क्या करना होगा, यदि आपका ये सोलह सौ वन one thousand sixteen hundred forty three का लेवल था यहाँ पे, और फिर जो है इसने जो है लास्ट ट्रेडिंग सेशन आपका फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का था, तो आपको यदि दो तीन दिन का ट्रेड ले रहे हैं तो आपको तो यहाँ पे स्ट्रिक्टली क्या करना चाहिए था, आपको तो यहाँ निकल जाना चाहिए था। आपके लिए तो कोई चीज़ें नहीं है, क्योंकि आपको प्रॉफिट मिला तो मिला, प्रॉफिट अच्छा खासा मिलता है यदि ऊपर जाता तो, यदि नहीं मिला तो आपको यहाँ निकल जाना चाहिए था। तो आपको कितना घाटा हो जाता है, यहाँ फोर्टी रुपीज़ का आप रखते, थर्टी फोर्टी रुपीज़ का आप घाटा यहाँ सह सकते थे। क्योंकि देखिए मैंने जब भी बोलता हूँ कि लास्ट जो हाई होता है, क्लोजिंग प्राइस होती है, उसको आप स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए और उसको क्या करना चाहिए, हमें लगता है कि उसको जो है एक स्टॉप लॉस लेना चाहिए और वहाँ से निकल जाना चाहिए। फिर शेयर को आप इस, इस हाई को लगाने देते, आप बीच में क्यों पकड़ेंगे फिर शेयर को? आप एक बार निकल चुके हैं तो फिर दो कई बार तो एंट्री लेके और स्टॉप लॉस तो हिट नहीं कराएंगे। तो आप क्या करेंगे, एक सेफ जोन खोजेंगे कि चूंकि यहाँ पे एक जो है ये क्या ले चुका है, यहाँ पे आपका क्या ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है। मुझे तीन चार दिन के लिए इसको ट्रेड करना था, वो चीज़ें मेरे अचीव नहीं हुई तो निकल जाइए। आपको उसमें पछताने की ज़रूरत नहीं है कि अब अब आ जाएगा तब आ जाएगा, क्लियर कट होता है इसमें आप दो तीन। रहा बात शॉर्ट टर्म के लिए, तो शॉर्ट टर्म के लिए यदि आपने डिफाइन कर रखा है तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस डीप रखेंगे। सपोज करो कि आपने यहाँ रखा है या आपने शॉर्ट एक दो महीने के लिए रखा है, तो आप वेट करेंगे कि इस देखें कि कहीं आपका कितना है, ये पच्चीस अगस्त है और ये कितना है, अक्टूबर है, तो तीन महीने के जोन में जो भी आपका एक लेवल है यदि उसके नीचे जाता है तो मैं निकल जाऊंगा, अदरवाइज यहाँ पे मैं खरीदने की एक बार कोशिश करूंगा और फिर बीच में निकलूंगा। और रहा बात इन्वेस्टर को, तो इन्वेस्टर को यहाँ पे कुछ आप इन्वेस्टर को ये देखना चाहिए कि इसका फंडामेंटल क्या है। तो फंडामेंटल देखने के बाद उसको डिसाइड करना चाहिए कि हमें लॉन्ग टर्म में चार हम एक साल दो साल का व्यू लेके चल रहे हैं, तो उसको पैनिक होना ही नहीं है किसी भी गिरावट में। जब आपने इन्वेस्ट किया है तो आपने को एक चाहिए कि स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल हो या नहीं है, क्या ग्रोथ दे रहा है। तो चलिए फंडामेंटल पे बात कर लेते हैं। यदि आप लॉन्ग टर्म यूजर हैं या इन्वेस्टर हैं तो वहाँ पे क्या करेंगे, मान लीजिए कि वहाँ पे आप देखेंगे कि भाई आर ओ ई क्या है, रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए थर्टी फोर पॉइंट सिक्स परसेंट का है, तो अच्छा खासा रिटर्न दे रहा है। R O C twenty six point eight percent है, ठीक है। अब देखेंगे पी क्या है, ट्वेंटी थ्री इंडस्ट्री का पी है, ट्वेंटी फाइव के आसपास ये चल रहा है, तो चलिए यहाँ पे भी थोड़ा बहुत ओके है। और बात कर लें डेप्थ देखेंगे तो बारह सौ छः करोड़ का है, मार्केट कैप दस हज़ार सात सौ तिरसठ का है। और वहाँ पर देखा जाए यहाँ पे देखिए तो चार सौ इकतीस करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो वन फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है। और हम पाँच साल में देखेंगे, पाँच साल में प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो छप्पन के परसेंट से ऊपर का है, और तीन साल में देखें तो फोर्टी परसेंट का ऊपर का प्रॉफिट ग्रोथ है। तो इन सब पैरामीटर पे हमें लगता है कि इसको जो है लॉन्ग टर्म पे होल्ड करना चाहिए, या ऐसा आप डिसीजन लेंगे। तो वहाँ पर जब डिसीजन ले रहे हैं तो आप फिर पैनिक क्यों होते हैं? मार्केट में गिरावट नहीं आएगी तो फिर आपको अपॉर्चुनिटी कैसे मिलेगी? या तो आप वेट करेंगे या तो आप नीचे के लेवल पर खरीदेंगे। और रहा बात इस कंपनी का प्रोज का देखिए तो इसका जो है गुड क्वार्टर RESULT, अभी देखिए क्वार्टर RESULT इसने पेश किया है। क्वार्टर RESULT देखिए ठीक ठाक है, बट ये होता है कि आप ओवर एक्सपेक्टेशन मार्केट करके रखता है और उसको बहाना चाहिए कि हम अपना प्रॉफिट को बुक कर सकें जितने भी नीचे के लेवल पे। आपको पता है कि अच्छा खासा ये देखिए यदि यहाँ से बात कर लें इसी के चार्ट पे देखें तो आपको ये तीन सौ साढ़े तीन सौ के लेवल से आपको सोलह सौ का लेवल बताया, तो कौन ऐसा बेवकूफ़ होगा कि जो यहाँ पे मुनाफा वसूल नहीं करेगा? करेगा, जरूर करेगा। और अभी जो जिस लेवल पे आया है तो इस लेवल के आसपास मिलेगा तो कौन ऐसा समझदार नहीं होगा जो यहाँ पे माल नहीं उठाएगा? वो तो इसी का वेट कर रहा है ना कि यहाँ से नीचे गिरता है तो मैं माल उठाऊंगा।
क्योंकि वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, उसको यहाँ पे भी माल उठाने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कंपनी का जब परफॉर्मेंस खराब होगा तो उसको दिक्कत है। या आप सोचिए कोविड के समय में सारे कंपनी एच डी एफ सी जैसे बड़े बड़े दिग्गज जो है बहुत अच्छे फंडामेंटल के साथ थे, तो कोविड के समय में केवल एक कोविड का सिचुएशन आया तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट गिर के हो गए। तो ये देखिए मार्केट में क्या होता है कि लोगों को बहाना चाहिए कि कब वो प्रॉफिट बुक करे और शेयर प्राइस को नीचे लाएं और फिर एक्यूमुलेट करें और उसको लेके आपके माल को लेके निकल लें, और फिर जो है एक साल के बाद पता चले कि आप, आपने तो बेच दिया और वहाँ पे देखिए जहाँ पंद्रह सौ से लेवल से सात सौ पे आ गया था, सात सौ पे आपने हज़ार लेवल सात सौ पे आप निकल गए और आज के डेट में वो दो हज़ार ढाई हज़ार चल रहा है। तो बेवकूफ़ कौन बना? सात सौ के लेवल पे बेच के आपने अट्ठाईस सौ आज के डेट में चल रहा है, तो आपने तो चार गुना का प्रॉफिट वहाँ बेकार कर दिया आपने। फिर आप शेयर खोज रहे हो कि किसमें हमको इन्वेस्ट करना चाहिए, एक में लॉस करके बैठे हो। तो ये चीज़ें चीज़ें देखिए, आप बार बार आप किसी से पूछेंगे कि मैंने इतने, जैसे मैं एग्जांपल लूँ तो मेरे एक सब्सक्राइबर ने, बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसा पूछते हैं कि मैंने चार सौ चौदह पे सुमितो केमिकल ले लिया। भाई सुमितो केमिकल आपने ले लिया तो आपने क्या सोच के लिया था? शॉर्ट टर्म व्यू लेकर रखा था तो आप 400 का स्टॉप लॉस लगाते या 405 का स्टॉप लॉस लगाते, 410 का लगाते, जो भी एक आपका रिस्क कैपिटल है उस पर लगाते, आप निकल जाते हैं। फिर आपको मालूम है 428 पे वो काफ़ी टाइम से स्टॉक जो है रेजिस्टेंस ले रहा है, तो वहाँ निकल जाते हैं और उसके बाद वेट करते हैं कि 428 को क्रॉस करे तो वहाँ से हमको मोमेंटम मिलेगा। शॉर्ट टर्म में तो इसी तरह से होता है। अब रहा बात लॉन्ग टर्म के लिए, तो फिर आप डरते कि वो फंडामेंटल अच्छा है, आने वाले एक दो साल में अच्छा ही पैसा देगा। तो देखिए पैसा आपके पास ऐसा पैसा हो जो कि आप जो है उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं, तो वैसे पैसे को ही इन्वेस्ट कीजिए। अदरवाइज आप जो है हमेशा, क्योंकि आपने तीस हज़ार रुपये लगा दिए, आपको आपकी सैलरी आप आपने पूरी लगा दी, सपोज करो मैं तीस हज़ार कमाता हूँ, मैंने उसमें से बीस हज़ार रुपये लगा दिए, मुझे अगले महीने काम है, उसमें से मैंने दो हज़ार का मेरा मार्केट में लॉस हो रहा है, तो मुझे तो वो पैसा निकाल लेना है ना फिर, तो क्या फ़ायदा हुआ। तो उस तरह के लोगों को अपने डिफाइन करो कि आपके पास कैपिटल कितना है और उस कैपिटल का रिक्वायरमेंट क्या है। यदि आपके पास कैपिटल इतना ही है जिससे आपका घर खर्च या मतलब आपको आगे आने वाले समय में ज़रूरत है, आपने चार लाख रुपए आपको ज़रूरत है किसी चीज़ के लिए, आप अभी एक में सोच रहे हैं कि एक महीने में लगा देते हैं, चार लाख का छः लाख हो जाएगा, फिर हम दो लाख चार लाख में काम कर लेंगे, दो लाख में, लेकिन चार लाख का तीन लाख हो गया तो क्या करेंगे। तो ये सब चीज़ें जो हैं इसीलिए आदमी परेशान होता है। तो इस चीज़ को समझिए, अपने लेवल में देखिए, यदि आप पाँच सौ रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं तो एस I P कीजिए, आप महीने के दो हज़ार रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं, इन्वेस्ट कीजिए। इन्वेस्टर कभी भी इन्वेस्टमेंट बेकार नहीं जाता है, ये मैं अपने तजुर्बे से कह रहा हूँ। यदि आपने 2013 में आप इन्फोसिस ले लीजिए, बड़े दिग्गज कंपनी जिसके बारे में सोचना नहीं है, चाहे एच डी एफ सी ले लीजिए, इन्फोसिस ले लीजिए, एशियन पेंट ले लीजिए, तो आप इन सब का शेयर यदि उस समय भी छोड़े थे तो आज के तो चार पाँच गुना तो पैसा दे रहा है ना। तो ये चीज़ों को समझिए दोस्तों, बार बार जो है इसको जो है पैनिक नहीं होना चाहिए। बाजार में यदि आए हैं तो लॉस तो होगा ही और लॉस दिखता भी है, लेकिन लॉन्ग टर्म में फिर आपको उस वही पेशेंस चेक करता है SHARE MARKET कि आप में पेशेंस कितना है, और जो पूंजी लगाया है वो आपके पास एक्स्ट्रा होनी चाहिए आफ्टर सेविंग। सेविंग में आपका मान लीजिए एक लाख रुपया बचत होता है तो आप उसमें से बीस हज़ार पच्चीस हज़ार ही SHARE MARKET में डाल सकते हैं, बाकी अट्ठाईस हज़ार आप नहीं डाल सकते हैं, आप ये मान के चलिए। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। और बात कर लें देखिए Angel Broking का फंडामेंटल का, तो ये फंडामेंटल बेस और इनका देखा जाए तो यहाँ देखिए हेल्दी डिविडेंड पे आउट है ट्वेंटी सेवन परसेंट का, और इस समय भी लगभग चार पाँच रुपये का इसने डिविडेंड दिया है। और यहाँ पर देख लिया जाए इसका पी अदर से कंपेयर किया जाए तो पी काफ़ी सुटेबल है, ठीक ठाक है। और बात कर ले इसका जो है आर ओ सी देखिए ट्वेंटी सिक्स है, काफ़ी बाकी बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व इन सबसे अच्छा है। और बात कर ले दोस्तों Angel Broking का जो RESULT का, तो वहाँ पर RESULT में देखा है तो क्वार्टर टू में जो है एट्टी परसेंट जंप हुआ है इसके प्रॉफिट में ईयर एंड ईयर बेसिस पे, तो काफ़ी यहाँ पे इंकरेजिंग डेटा है। और बात करें इसका जो, अ, जो, अ, कस्टमर बेस्ड है वो अच्छा खासा जंप इस समय हुआ है। और वहीं पे देखिए क्वार्टर टू में जो है इनका जो एबिटा है वो एक सौ तिरासी करोड़ रहा है, जिसमें सेवेंटी सिक्स परसेंट का जंप आया है। और यहाँ पर टैक्स जंप देखिए एट्टी परसेंट का आया है। और बात कर ले इनका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो है सिक्सटी नाइन परसेंट का जंप देखने को मिला है। तो इन सब पैरामीटर को आप देखिए। और इन्होंने जो है बोनस डिक्लेयर किया फाइव रुपीज़ सेवेंटी पैसे का, तो और बोनस भी ठीक ठाक देता है, अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है इस कंपनी का। और ये बोनस अपने कैपिटल का बहुत ज़्यादा नहीं दे देती है। देखिए जो कंपनी अपने प्रॉफिट से ज़्यादा बोनस देगी या प्रॉफिट का पूरा बोनस एट्टी परसेंट बोनस ही दे देगी, जिसका मतलब है कि उस कंपनी के पास आगे आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ नहीं दिख रहा है। और जो कंपनी आप सपोज करो सौ करोड़ कमाती है, उसमें से दस करोड़ या बीस करोड़ प्रॉफिट बांटती है, नहीं अस्सी करोड़ जो है आपका रिकैपिटलाइज होगा, तो वो अगेन जो है रिवेन्यू और प्रॉफिट जनरेट करेगा और ऐड करेगा आपके शेयर में प्राइस को। ये तो इस चीज़ को समझना चाहिए। तो वहाँ पे ये कंपनी ठीक ठाक है और ये सारी चीज़ों को देखें। और बात कर ले यहाँ पे चार्ट पे दोस्तों, तो यहाँ पे चार्ट पे देखें तो एक साल के चार्ट पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखें दोस्तों, तो ये जो है अभी जिस लेवल पे ये ट्रेड कर रहा है, बात करें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो यहाँ पर देखिए बारह सौ छत्तीस रुपये का इसने जो है नीचे के लेवल दिखाए थे। तो क्या इस लेवल पर खरीदना चाहिए था? देखिए अभी आप इस लेवल पे भी नहीं कर सकते। ये जो कैंडल बना है यहाँ पे अभी नेक्स्ट सेशन में डिसाइड होगा। यदि ये शेयर आपको इस लेवल से यानी तेरह सौ चौवालीस रुपये के ऊपर जाने की कोशिश करता है तो यहाँ पे आप पकड़ सकते हो। और फिर जो है आप स्टॉप लॉस जो है आप यही रखेंगे तेरह सौ बाईस रुपये का, या जो आज की क्लोजिंग है तो वो तेरह सौ, तेरह सौ का आप रखेंगे और तेरह सौ, तेरह सौ पचास रुपये के ऊपर आप खरीदने की कोशिश करेंगे। और यहाँ से जो नेक्स्ट टारगेट आपको देखने को मिलेगा तो फर्स्ट टारगेट जो है आपका जो है आप ये ये बनेगा जो क्लोजिंग बेसिस पे चौदह सौ इकतालीस रुपये का फर्स्ट टारगेट रखिएगा, यानी यहाँ से सौ रुपये के आस, नब्बे रुपये के आसपास। और सेकंड इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो आप नेक्स्ट टारगेट जो है आप पंद्रह सौ छियानवे रुपये का, ये तो हो गया आपका इन जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। अब जो लोग इन्वेस्टमेंट है वो आप रखिए और लॉन्ग टर्म में जो है इस प्राइस पे नौ सौ तेईस रुपये का आप स्टॉप लॉस रख के इसमें बने रहिए, इसमें अच्छा खासा पैसा मेरे हिसाब से बन सकता है। बाकी आप अपना एनालिसिस कीजिए, मेरे कहने पे कोई भी इन्वेस्टमेंट या डिसीजन मत लीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से लीजिए या अपने ऑन रिस्क पे कोई काम कीजिए। तो ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।